माल्दीव के साथ रिष्टों में तल्खी जेल रहे भारत ने तब रहत की सांस ली है जब माल्दीवियन डिमोक्राटिक पार्टी के इब्राहिम मोहमद सोली जैसे नेता ने माल्दीव में राश्ट्रपती पद का चुनाव जीत लिया है वो भी थोड़े बहुत वोटों से नहीं बलकि पूरे 58 फीजती वोटों से इब्राहिम मोहमद सोली ने चीन के पक्षधर रहे अब्दुल्ला यामीन को पठखनी दे दी है इब्राहिम मोहमद सोली का जन हिन्ना वारुद्वीप पर हुआ था लेकिन पढ़ाई के लिए बहुत छोटी से उम्र में ही सोली माल्दीव की राजधानी मेल चले गए थे सोली ने मजीदिये स्कूल से अपनी सेकिंडरी एजुकेशन पूरी की अपने स्कूली दिनों में भी सोली एक लोकप्रियच छात्र थे और कई स्कूली गतिविधियों में हिस्सा लेते थे ऐसी गतिविधिया जो विशेश रूप से खेल के लिए लागू की जाती थी सोली तेरा भाई भेनों में एक थे फजना एहमद से सोली की शादी हुई जो कि पूर्व राश्ट्रुपती नाशीद मुहमद की पहली चचेरी बहन भी है सोली के सारा और यमन नाम के दो बेटे हैं इब्राहिम मुहमद सोली ही राजुनीती में कोई नया नाम नहीं है मालदीव में इब्राहिम में जीत कर पहली बार संसत पहुँचे सोली के मालदीविन डिमोकरेटिक पार्टी बनाने में एहम भूमी कर रही थी 25 साल से ज्यादा समय से सांसद रहे सोली ने 2003 से लेकर 2008 तक देश में राजनीतिक हालात में सुधार लाने के लिहास से आंदोलन भी किया था सोली के प्रयासों ने ही मालदीव में लोकतांत्रिक मूलियों और सम्विधान को मजबूती दिलाई पूर्वराश्ट्रपती नाशीद के निर्वासन में जाने के बाद सोली साल 2011 से MDP संसिदिय समहू के नेता रहे हैं पूर्वराश्ट्रपती नाशीद मुहमद के इब्राहिम मुहमद सुली काफी नस्दीक माने जाते हैं बतादे की चुनाव आयो की तरफ से मुहमद नाशीद को चुनाव लड़ने से मना किये जाने के बाद सोली को विपक्ष का साज़ा उमीदवार घोशित किया गया था और क्योंकि अब सोली ने राश्ट्रपती पत का चुनाव जीत लिया है तो ऐसे में ये भारत के लिए राहत देने वाली खबर है अब भारत मालदीव से अपने रिष्टे सुधारने की तरफ काम कर सकता है सोली के चुनाव जीतने पर भारत ने सबसे पहले प्रतिक्रिया देते हुए सोली को बधाई दी और कहा कि हम मालदीव में सफलता पूर्वक आयोजित किये गए तीसरे राष्ट्रपती चुनाव का स्वागत करते हैं इब्राहिम मोहमद सोली को चीत की बधाई देते हैं झाल झाल झाल